नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका geography A to Z channel पर। आज हम पढ़ेंगे भूआकृति विज्ञान। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुरू करते हैं वीडियो को। मोहरोविसिक असंततता किसके बीच सीमा का निर्धारण करती है? ये पहला प्रश्न है आज का अपना। इसका उत्तर है परपट्टी और ऊपरी प्रावार, यानी क्रस्ट और ऊपरी मेंटल के बीच में असंतता का निर्माण करती है मोहरोविसिक असंतता। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है मेंटल में।
मेंटल या प्रावार में पृथ्वी का सर्वाधिक द्रव्यमान होता है। सियाल सीमा निफे के रूप में भूगर्भ का विभाजन किसने किया? स्वेस ने किया था। पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत है उसे स्वेस ने सियाल कहा, मध्यवर्ती परत को सीमा और जो आंतरिक केंद्रीय भाग है उसे निफे के नाम से पुकारा। आगे है, यह धारणा कि वर्तमान प्रक्रिया समस्त भूवैज्ञानिक काल के दौरान क्रियाशील रहती है, किस सिद्धांत को संकेत करती है? यह है एकरूपतावाद। एकरूपतावाद के सिद्धांत में यह माना जाता है कि जो कारक वर्तमान में सक्रिय है वो ही समस्त भूवैज्ञानिक काल में सक्रिय थे, लेकिन उनकी सक्रियता में अंतर था। पांचवा प्रश्न है, एक प्लेट का दूसरी प्लेट के नीचे खिसकने की प्रक्रिया को कहा जाता है अवनयन। जब एक प्लेट का दूसरी प्लेट के नीचे क्षेपण होता है तो उसे अवनयन कहा जाता है और अभिसारी प्लेट किनारे का निर्माण होता है। पेडी प्लेन की अवधारणा के प्रतिपादक कौन थे? L C King. L C King ने पेडी प्लेन की अवधारणा दी थी। सात नंबर प्रश्न है, आनत शैल संस्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा को क्या कहते हैं? नति लंब कहते हैं। आनत शैल संस्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा होती है उसे नति लंब कहा जाता है।
आठ नंबर प्रश्न है, उसमें कथन और कारण दिए हुए हैं। ज्वालामुखी गतिविधियों और प्लेट के किनारे के बीच घनिष्ठ संबंध है और इसका कारण दिया है विश्व के अधिकांश ज्वालामुखी अभिसारी पट्टिका उपांत से संबंधित है। तो इसमें कथन और कारण दोनों सही है, क्योंकि ज्वालामुखी गतिविधियां होती है वो प्लेट किनारे के साथ ही होती है। अभिसारी प्लेट किनारा होता है, अपसारी प्लेट किनारा होता है, इन दोनों के साथ भूकंप और ज्वालामुखी दोनों होते हैं। लेकिन जो संरक्षी प्लेट किनारा है उसके सहारे सिर्फ भूकंप की क्रिया होती है, ज्वालामुखी क्रियाएं नहीं होती हैं। अगला प्रश्न है, मॉर्फोलॉजिकल एनालिसिस ऑफ लैंडस्केप पुस्तक किसने लिखी थी? पैंक ने लिखी थी। मॉर्फोलॉजिकल साइकिल है इनका भी और इन्होंने ही ये मॉर्फोलॉजिकल एनालिसिस बुक लिखी थी। दसवां प्रश्न है, कार्स्ट प्रदेश में चट्टानों के अपक्षय के लिए कौन सी प्रक्रिया उत्तरदायी है? कार्बनीकरण। कार्स्ट प्रदेश में चूने की चट्टानें होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्रिया करके घुलित हो जाती हैं। पेन प्लेन शब्द का अर्थ है बाढ़कृत मैदानों को जोड़ने से निर्मित प्रदेश, यानी बाढ़ के मैदान है उनके मिलने से जो भूदृश्य निर्मित होता है उसे पेन प्लेन कहा जाता है।
आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होने पर नदी की अपरदन शक्ति हो जाती है। इसका उत्तर है कम हो जाती है, क्योंकि आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होने पर नदी वृद्धावस्था को प्राप्त कर लेती है। अगर आधार तल में ऋणात्मक परिवर्तन होता है तब तो नदी में पुनर्यौवन आ जाता है, लेकिन अगर आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होता है तो नदी में वृद्धावस्था आ जाती है और उसकी अपरदन शक्ति कम हो जाती है। मोरिसावा का टेक्टोनो जियोमॉर्फिक मॉडल किससे संबंधित है? यह स्थल रूप के विकास से संबंधित है और मोरिसावा ने यह मॉडल 1975 में प्रतिपादित किया था। आगे प्रश्न है, पेडिमेंट निर्माण के पार्श्व समतलन सिद्धांत को किसने प्रस्तावित किया था? गिलबर्ट ने। पेडिमेंट निर्माण का सिद्धांत है पार्श्व समतलन सिद्धांत और उसके प्रतिपादक कौन थे? गिलबर्ट। अपरदन का सामान्य चक्कर किससे संबंधित है? ये नदी अपरदन से संबंधित है। प्रश्न नंबर सोलह है, अपवाह प्रतिरूप जो इसके प्रवाहित होने की मूल संरचना द्वारा नियंत्रित नहीं होता है कहा जाता है अक्रमवर्ती अपवाह तंत्र। किसी भृगु के आधार में सतही प्रक्षालन द्वारा जमा असंपीड़ित चट्टान सामग्री को कहा जाता है मिश्रोडक। भृगु के आधार में जब सतही प्रक्षालन होता है उसके द्वारा जो असंपीड़ित चट्टान सामग्री जमा हो जाती है उसे मिश्रोडक कहा जाता है। प्रश्न नंबर अठारह है, यदि बहती हुई नदी का वेग दोगुना कर दिया जाए तो नद भार उठाने की क्षमता कितनी बढ़ जाएगी? चौंसठ गुना बढ़ जाएगी। ये गिलबर्ट का छठी शक्ति का सिद्धांत है, उसके अनुसार यदि नदी का वेग दोगुना कर दिया जाए तो नदी की परिवहन शक्ति चौंसठ गुना बढ़ जाती है। अत्यंत नूतन हिमकाल का कौन सा क्रम सही कालानुक्रम में है? ये है गुंज, मिंडेल, रिस और वुर्म। ये जो अत्यंत नूतन हिमकाल है उसे चार भागों में बांटा गया है, गुंज, मेंडल, रिस और वुर्म में। ये यूरोपीय विचारों के अनुसार है। क्वेश्चन नंबर बीस है, प्रिंसिपल ऑफ Geomorphology पुस्तक के लेखक कौन है? डब्ल्यू डी थॉर्नबरी। इन्होंने प्रिंसिपल ऑफ Geomorphology पुस्तक लिखी थी। रिया तट किसका उदाहरण है? निमग्न उच्च भूमि तटरेखा का। रिया तट है ये समुद्री तट का एक प्रकार है और जब समुद्र तटीय क्षेत्रों में नदी निर्मित घाटियों का जलमग्न हो जाती है तो रिया तट का निर्माण होता है। इसी तरह का एक फ्योर्ड तट होता है जो हिमानी निर्मित घाटियों के जलमग्न होने से बनता है। आधारतल संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया? मेजर पावेल ने किया था। आधार सरिता आधारतल संकल्पना भी कहते हैं इसे। तटीय बालू टीला के निर्माण हेतु बालू कण का आदर्श व्यास होता है पॉइंट दो पाँच मिलीमीटर। यानी तटीय क्षेत्र में जो बालू के टीले होते हैं उनमें बालू कणों का आदर्श व्यास होता है पॉइंट दो पाँच एम एम। हमादा क्या है? ये मरुस्थल का प्रकार है, चट्टानी मरुस्थल होता है उसे हमादा कहते हैं। ये शब्द लीबिया में प्रचलित है, हमादा चट्टानी मरुस्थल। जलयोजन प्रक्रिया का संबंध है रासायनिक अपक्षय की प्रक्रिया से। रासायनिक अपक्षय का प्रकार है जलयोजन।
बेसाल्टी सागर पर्पटी का औसत घनत्व है तीन ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भूविज्ञान का सर्वाधिक मौलिक सिद्धांत एकरूपतावाद सर्वप्रथम किस पुस्तक में प्रस्तुत किया गया? ये पुस्तक है थ्योरी ऑफ the earth, इसमें सबसे पहले एकरूपतावाद सिद्धांत दिया गया था। किसने दृश्य भूमि प्रक्रम संरचना और चरण का प्रकार्य है इस अवधारणा को अभिव्यक्त किया? डेविस ने। यानी भूदृश्य संरचना प्रक्रम और अवस्था का परिणाम है ये कहा था डेविस ने, और इसे ट्रियो ऑफ डेविस या डेविस के त्रिकूट भी कहा जाता है। आगे प्रश्न है उनतीस नंबर, दीर्घ आकारीय सपाट शीर्षों के बालू के कटक जो प्रचलित पवनों के समांतर फैले हैं परंतु निपाती अग्रांतों के बगैर है को किस नाम से पुकारा जाता है? वेलबैक के नाम से पुकारा जाता है। वेलबैक दीर्घ आकार के बालू के कटक होते हैं जो पवनों के समांतर फैले होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, ढाल प्रतिस्थापन मॉडल किसने प्रतिपादित किया था? पैंक ने। पैंक का मॉडल है ढाल प्रतिस्थापन मॉडल। आगे प्रश्न है इकतीस नंबर, उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और लाइक का बटन भी दबा दें। अरेत वे तीक्ष्ण कटक हैं जो विकसित होते हैं निकटवर्ती सड़कों के बीच में। दो सड़क जब आपस में मिल जाते हैं तो उनके बीच में अरेत का निर्माण होता है जो तीक्ष्ण कटक होते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, इसमें कथन और कारण दिए हुए हैं। पहले दिया है कि चट्टानों का गहन रासायनिक अपक्षय आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की उत्कृष्ट विशेषता है। भी आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है उसमें चट्टानों का रासायनिक अपक्षय होता है, ये बात सही है। रासायनिक अपक्षय की तीव्रता जल की प्रचुरता तथा उच्च वायु तापमानों पर काफ़ी हद तक निर्भर करती है, ये भी सही है, क्योंकि तापमान उच्च होगा और जल की प्रचुरता होगी तो रासायनिक अपक्षय तीव्र गति से होता है। तो इसमें कथन और कारण दोनों सही है और दोनों इसकी सही व्याख्या भी करते हैं। कौन सी हिमनदीय आकृति के लिए यह माना जाता है कि वह उपहिमीय सरिता के संस्तर से निर्मित होती है? एस्कर। एस्कर उपहिमीय सरिता के संस्तर से निर्मित होती है और यह निक्षेपजनक स्थलाकृति है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने भारत को कितने भूकंपीय अंचलों में विभाजित किया है? चार अंचलों में। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने भारत को पहले पांच भूकंप जोन में विभाजित किया था, अब उसने पहला जो भूकंप जोन था वो हटा दिया है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, यानी चार भूकंप जोन वर्तमान में भारत में विभाजित है। उत्खात भूमि या बेडलैंड स्थलाकृति किसकी मिलीजुली क्रिया का उत्पाद है? पवन और जल अपरदन। पवन और जल अपरदन दोनों से जो अपरदित क्षेत्र होता है वो उत्खात भूमि या बेडलैंड होता है, जो मुख्य रूप से चंबल घाटी में मिलता है। अपनतिक वलन के नीचे या अभिनति के आधार में लेंस आकार का आग्नेय अंतर्वेदन क्या कहलाता है? फैकोलिथ। ये आंतरिक आग्नेय चट्टान का प्रकार है फैकोलिथ। जब चट्टान के वलन अपनति और अभिनति होते हैं उनमें लावा का जमाव हो जाता है, उसे फैकोलिथ कहा जाता है। वलन का जो ऊपर उठा हुआ भाग होता है वो अपनति होता है, नीचे धंसा हुआ होता है वो अभिनति होता है।
अगला क्वेश्चन सुमेलित करने से संबंधित है। सामान्य भ्रंश दोनों शैल खंडों का विपरीत दिशा में विस्थापन होता है। उत्क्रम भ्रंश दोनों शैल खंडों का एक दूसरे की ओर संचलन होता है। पार्श्व भ्रंश भ्रंश तल के सहारे सहारे शैल खंड का क्षैतिज विस्थापन होता है। और स्टेज भ्रंश जब भ्रंश श्रृंखलाओं का ढलान उसी दिशा में हो। आधार तल के बिना अपरदन किसकी विशेषता है? पवनों की। पवनें जो है वो बिना आधार तल के अपरदन करती है। निक पॉइंट संबंध किसके साथ है? नदी पुनर्युवन से। सुंडा प्रायद्वीप किस महासागर में, किस कारण प्रशांत महासागर में निमग्न हुआ था? प्लेटों के सागर में निमज्जन के कारण। पामीर की गांठ से कौन सी पर्वत श्रेणियां निकलती है? हिंदुकुश, हिमालय और कुनलुन। पामीर की का जो पठार है उससे तीन श्रेणियां निकलती है। अपरदन की प्रक्रिया में घोल द्वारा पदार्थ का अवनयन क्या कहलाता है? संक्षारण कहलाता है। जब पदार्थ है वो जल में घुल जाते हैं उसे संक्षारण कहते हैं। वर्तमान स्थलाकृति का अधिकांश विस्तार संबंधित है नवजीव महाकल्प से। वर्तमान में पृथ्वी पर जो स्थलाकृतियां हैं वो अधिकांशतः नवजीव महाकल्प से संबंधित है। भूसंतुलन के संदर्भ में किसने कहा कि परिवर्तित गहराई के साथ घनत्व समान रहता है? ये एरी ने कहा था। क्वेश्चन नंबर 45 में कथन और कारण दिए हुए हैं। गतिमान बर्फ का वेग क्षेत्र की ढलान की प्रवणता तथा हिमानी बर्फ की मोटाई के साथ बढ़ जाता है। और कारण दिया है निचले तल तथा बर्फ की कम गहराई तथा घाटी की भित्तियों के साथ घर्षण के कारण वेग कम हो जाता है। इसमें कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन ये एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है, भौतिक अपक्षरण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एकल कारक चट्टानों में खुले स्थानों में पानी की हिमी भवन या हिम द्रवण क्रिया है। और कारण दिया है पुनरावर्ती तुषार विखंडन के बल को समझने की कुंजी है। इसमें कथन और कारण दोनों सही हैं और सही स्पष्टीकरण भी है। क्वेश्चन नंबर 47 है, ढलान प्रोफाइल उत्थापन क्रिया की परिस्थितियों के अनुसार समतल, उत्तल तथा नतोदर होती है। ये किसने कहा है? ये पैंक ने कहा है। पैंक ने माना है कि ढाल की जो परिच्छेदिका है वो उत्तल, समतल और नतोदर होती रहती है। आगे है, कार्स्ट अपरदन चक्र के अंत में बाहर स्थित अपशिष्ट गिरी को क्या कहते हैं? होम्स कहते हैं। 49 नंबर क्वेश्चन है, गिरिपद क्षेत्र में जलोढ़ पंखों की श्रेणियों के सम्मिलन से निर्मित मैदान क्या कहलाता है? बजादा कहलाता है। ये शुष्क अपरदन चक्र में बनता है। पेडिमेंट और पलाया के बीच का जो क्षेत्र है वो बजादा होता है। उर्मिका तरंगें किस प्रकार की स्थलाकृति में पाए जाते हैं? मरुस्थलीय क्षेत्रों में। मरुस्थलीय क्षेत्रों में बालुका स्तूपों पर जो लहरदार उभार होते हैं वो उर्मिका कहलाते हैं। संसार की सर्वाधिक लंबी रिफ्ट घाटी कौन सी है? पूर्वी अफ्रीका की महान रिफ्ट घाटी जो जॉर्डन से जैम्बेजी नदी तक है। क्वेश्चन नंबर 52 है, इसमें तीन कथन दिए हुए हैं। परतदार चट्टानें पृथ्वी की सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होती है, ये सही है। परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षरण सम्मिलित होता है, ये भी सही है, क्योंकि परतदार चट्टानें पुरानी चट्टानों के चूर्ण से बनती है। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, ये भी सही है। इसमें तीनों कथन सही है।
क्वेश्चन नंबर 53 है, अधिकांश मैग्मा द्रव, ठोस एवं गैस का मिश्रण है। दूसरा कथन है इसका, जलवाष्प एवं कार्बन डाइऑक्साइड मैग्मा में घुली प्रमुख गैसें हैं। और तीसरा है, बेसाल्टिक मैग्मा सिलिकिक मैग्मा से अधिक गर्म होता है। इस क्वेश्चन में भी तीनों कथन सही है।
नदी उत्तर प्रौढ़ावस्था में विसर्पण करती है, ये ए है और इसका आर रीजन है। इस अवस्था में नदी सपाट एवं चौड़ी होती है। इसमें कथन और कारण सही है और सही व्याख्या है, क्योंकि नदी उत्तर प्रौढ़ावस्था में सपाट और चौड़ी हो जाती है तो विसर्पित मार्ग से बहने लगती है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, भ्रंशतल के क्षैतिज विस्थापन का मान कहलाता है हीव या पार्श्वक्षेप।
पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित ग्रहाणु परिकल्पना किसकी है? चैम्बरलिन की है। कौन सी दीर्घ पृष्ठीय भूकंपीय तरंगे हैं? एल तरंगे। भूकंप तरंगे तीन प्रकार की होती है, पी, एस और एल। इसमें से एल जो है ये पृष्ठीय तरंगे हैं। भूसंतुलन शब्द का प्रयोग किसने किया था सर्वप्रथम? डटन ने। उनसठ नंबर क्वेश्चन है, प्लेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? टूजो विल्सन ने। और लास्ट क्वेश्चन है आज की सीरीज का, परिहिमानी अपरदन चक्र का सिद्धांत किसने दिया? पेल्टियर ने। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जुड़े रहें हमारे साथ।